मुझे आज आज काफी रिक्वेस्ट आई आप लोगों की कमेंट में आप लोगों से मैंने सजेक्शन मागा था और आप लोगों का सजेक्शन था मैक्सिमलों का यह सेजेक्शन था कि फिनिशल अवेरनेस एज एज एमसी क्यू के फॉर्म में रहे विद सम्हाव डीटेल्स कुछ कुछ डीटेल्स के साथ तो चलिए 29 माई 2021 का यह फिनिशल अवेरनेस है इसमें देखेंगे कुछ कोईश्चन और उनसे रिलेटेड कुछ करना चाहते हैं जहां पर मेरे हर लेक्चर की पीडिएफ आपको अवेलेबल हो जाएगी आप अगर कोर्स में इन्रोल करना चाहते हैं तो नौलजजस.in पर जाएए और और आप मोबाइल से करना चाहें तो नौलजस टैप को डाउनलोड कीजे और उसके बाद इस कोर्स मे और साथ ही साथ SO की test series को purchase करना चाहते हैं तो test.knowledge.in पर जाएए आपको वहाँ पर test series available होगी उसमे इन्रोल कीजे और practice sessions जैसा कि मैंने पहली बताया था practice बहुत जरूरी है तो practice as it is जैसा paper में आपको मिलेगा IBPS paper में मिलेगा वैसा ही as it is question आपके सामने आएंगे उनको practice कीजिए ताकि आप उसमें used to हो सकें और एक और चीज़ बता दू ग्रूप है हमारा RRB GPO21 का target group है उसे join कीजिए और जो भी queries है वहाँ आप पूछिए और latest video के updates वहाँ लेते रहिए चली फिर अब शुरू करते हैं now here's the first question IFSCA constitutes an export committee IFSCA ने एक export committee बनाई है किस पर investment fund investment firm पर ठेक है यह investment fund पर जो committee बनी है उसको कौन head कर रहा है यह हम कहें कि इस committee के head कौन है आपको मैं बता दूँ बहुत important है यह section ही पूरा important है committee and their heads अब एक साथ पढ़िएगा तो भी अच्छी बात है और शुरू से पढ़ते रहेगा तो और जादा अच्छी बात है चलिए IFSCA क्या चीज़ है जैसा कि आप देख सकते हैं figure में international financial services center authority ठीक है यह है तो IFSCA जो है उस उसने export committee बनाई है चलिए option देख लेते हैं कौन उस committee को investment fund committee को head कर रहा है option यह है M. Rajeshwarov, नीले शाह, सुदर स उनसेन, श्यामला गोपिनाथ, नौ, दे करेक्ट एंसर इस, नीले शाह, थोड़ा मेरे कहने का मतलब यह है video recorded है, video को pause करके, थोड़ा दिमाग पर जोर डाल करके, कोशिश कीज़ेगा अगर आपने पढ़ा है तो उसको पहले recall करने की कोशिश कीज़ेगा, then फिर video play कीज़ तो आपको बहुत अच्छा response मिलेगा, ठीक है, now, direct video ऐसे चलाते हुए मत देखेगा, जिन्होंने नहीं पढ़ा है, वो आराम से जानकारी के लिए देख सकते हैं, तो निलेश शाह is the head of this committee, investment fund committee, चलिए थोड़ा detail देखते हैं इस question का, now here are the details, International Financial Services Center Authority, IFSCA, पहले तो हम यह ज Financial Products का develop करती है, Financial Products को develop करती है, ठीक है, जیसे कुछ Financial Products develop हुए, उसमें क्या error है, ठीक है, जिसे Financial Products को develop किया, Financial Services को check cool, उसको develop किया financial institution को check किया और उसको develop किया ये सारे काम करती है IFSCA ठीक है और ये किसके under में होता है ये सब कुछ IFSC के under में होता है जो इंडिया में है ठीक है मतलब इंडिया वाले IFSC में चलिए नौ अब दिखते हैं आगे IFSCA यहां पर कहां पर based है ये है gift city में गाधी नगर इंग गुजरात तो देखे ये ये आपके लिए बहुत important question होता है अब देखे कैसे question put up होगा question आपसे ऐसे put up होगा कि IFSCA जो है अभी उसने एक committee बनाई है investment fund committee बनाई है जिसके head निले शाह है तो ये बताइए कि IFSCA situated कहा है तो आपको कुछ भी पूछ सकता है गुजरात में है गुजरात में है महराष्ट में है वगरा वगरा एक और question हो सकता है gift city में है या कहीं और इस तरह के questions बनेंगे आपके तो ये चीज़ आपको याद रखनी चाहिए that was one of the important point एक और चीज़ दिखे चेर्मन जो इसको head कर रहे है इस committee को निले शाह वो क्या है वो अभी MD है कोटक महिंद्रा के ठीक है जो asset management company limited मतलब कोटक महिंद्रा asset management company limited के अभी वो MD है managing director है ठीक है अच्छा एक चीज़ और दिखिए ये जो committee है कि करेगी क्या अभी तो हमने IFSCA के बात की ये committee क्या करेगी ये दिखेगी कि जो investment funds है ठीक है उनके क्या best practices हो सकते हैं ठीक है और उसके बाद उसको वो recommend करेगी IFSCA को और proper roadmap तैयार होगा उस fund का और उससे related fund industry का ठी I hope आप वो सारे points समझ में आ गया होंगे चलिए next question की तरह पड़ते हैं ये काफी जाना पहचाना question लग रहा होगा NPCI लेकिन NPCI से relation मतलब NPCI पर question नहीं है लेकिन NPCI के साथ question है NPCI ने partner किया है देकि partnership या MOU से related questions होते हैं वो भी आपके लिए बहुत important होते हैं that's why ये question आपके सा Turkish firm से ठीक है जो की roopee soft POS बनाएगा ठीक है अभी हम बात करेंगे की roopee soft POS क्या है आपने अभी तक POS सुना होगा ठीक है अभी soft POS क्या आ गया इसके बारे में discuss करेंगे ठीक है और यहां तो आप देख रहा हैं कि ये roopee soft POS है ठीक है अभी तो question पे आते हैं कि NPCI partner किया है Turkish firm से क्या चीज़ करने के लिए Rupes of POS के लिए Now Here are the options देखे ये Opio, these are all जितने आप ये देख रहे हैं options ये सभी एक payment platform है ठेके, payment companies है अलग-अलग जगर की company है तो चलिए, Opio, OFX, PayCore, PayU तो इसका जो exact और सही answer है वो है PayCore, यानि कि पेCore एक Turkish firm है जिसके साथ NPCI ने partner किया है चलिए, detail देखते हैं इसकी Now, here are the details National Payment Corporation of India ने partner किया है किसके साथ? PayCore जो कि एक Turkish firm है, उसके साथ क्या launch करने के लिए? Soft POS solutions देने के लिए है ठीक है? अब देखें, जो Rupes of POS है Soft POS का full form मैं बता देता हूँ Software point of services Software point of sales तो Rupes of POS क्या करेगा? ये contactless payment को accept करेगा ठीक है? कितने तक? 5000 तक Contactless payment होगा 5000 तक रुपय का कोई भी आप payment कर सकते हैं Contactless Without entering OTP और PIN कोई भी OTP आपको नहीं डालना है कोई भी PIN नहीं डालना है ठीक है? लेकिन अभी क्या है कि अभी जो Soft POS है वो सिर्फ अभी Android पर चल रहा है Apple या कहें iOS पर नहीं चल रहा है एक और बात बता दू यहां क्या है? कि आप card टच करेंगे ठीक है? रुपे card टच किया और उसके बाद mobile में जाकर के आप उसको एक tap से payment कर दिये That's it कुछ नहीं करना है तो यह सारी चीज़ें होंगी यह काफी easy होता चला जाएगा 5000 तक की limit अभी रखी गई है चलिए आगे देख लेते हैं अगला question हमारा यह उससे पहले एक और point है किस-किस तरह के questions इस points से आपके बनते हैं तो पहला तो जो question आप से पूछा गया कि एक Turkish firm है किस company का वो है तो वो पेकोर company है जिसने tie-up किया है soft POS रुपे के लिए नौ एक और question बनता है पेकोर is a global platform solution company पेकोर जो है वो एक global platform solution company है payment solution company है वो किस country की है तो वो Turkey की है Now another point is कि रुपे soft POS से हम maximum कितने amount का payment कर सकते हैं तो वो है हमारा answer होगा 5000 तो इस type से अपके questions आ सकते हैं इसलिए मैंने थोड़े types आपको बता दिया Now the next question इनको जिन्हों ने पहचान लिया उनके लिए answer zero हो जायागा मतलब बहुत easy हो जायागा तो दिखते हैं कितने कितने लोग इनको पहचान बाते हैं Who is appointed as CEO of RBI Innovation Hub जी हम RBI Innovation Hub एक कह सकते हैं यह भी sector है RBI का तो RBI Innovation Hub के CEO किसे बनाए गया है Now T. Ravi Shankar, Rajesh Bansal, BP Kanungo या NS Viswanathan Now यह T. Ravi Shankar है, Rajesh Bansal है, BP Kanungo है या NS Viswanathan है तो दिखिए, इसका जो सही answer है, वो है Rajesh Bansal जी है, Rajesh Bansal जो है, वो बनाए गया है CEO किसके RBI Innovation Hub के तो चलिए, इसके details देख लेते हैं Here are the details Rajesh Bansal takes charge as CEO of RBI Innovation Hub दिखिए, इसका full form आपसे पूछ सकता है RBI एच देदेगा और पूछेगा H stands for या I stands for तो Reserve Bank Innovation Hub तो यह जाद रुखिएगा यह अपके लिए बहुत important एक short form है चलिए, तो RBIH has appointed Rajesh Bansal as Chief Executive Officer ठीक है, RBIH यह कब effect होंगे, मतलब यह कब से अपना पदभार समालेंगे तो 17 मई 2021 से यह अपना पदभार समालेंगे ठीक है, राजेश Bansal के बारे में कुछ जान लेते हैं Bansal जी जो है, वो पहले founding team में थे आधार के, ठीक है, आधार की जो team बनी थी उसमें founding team में यह थे ठीक है, फिर जो technologies होती है RBI की technological areas होते हैं उनमें भी यह रहे हैं जो financial inclusion हुआ उसमें भी यह participate कर चुके हैं और payment systems में भी participate कर चुके हैं तो आपको समझ में आ रहा होगा कि कितने important व्यक्ति हैं इसलिए राजेश Bansal जी को CEO of RBI Innovation Hub बना दिया गया चलिए No Another question is State Bank of India ने partner किया है किस company के साथ AI powered online account opening की सुविधान देने के लिए इस COVID की स्थिती में चलिए अब हम option देख लेते हैं Hyperverge Tempus Ascent Nevada एक और चीज़ बता दू यह जितनी companies आप देख रहे हैं यह सभी AI powered यानि कि Artificial Intelligence Based Company हैं यह सभी यह सारी सुविधाएं प्रोवाइड करती हैं तो फिर एंसर गया एंसर है आपका A Hyperverge Hyperverge एक AI powered startup company है जिसने यह SBI के साथ tie up किया है चलिए इसकी details देख लेते हैं Now Here are the details Hyperverge The AI product startup has partnered इसने partner किया है SBI के साथ partner किया है किसलिए Video banking solution देने के लिए ठीक है इससे होगा क्या यह सारी Digital banking services SBI इस के थूँ यानि कि Hyperverge के थूँ अपने customers को दे पाएगा और काफी convenience प्रोवाइड कर पाएगा एक और सुविधा क्या हो जाएगी कि Video banking process के थूँ आराम से KYC हो जाएगी ठीक है और minimum IDs, documents लगेंगे और साथी साथ एकाउंट भी open हो जाएगा बैठे बैठे इस सुविधा को देने के लिए यह सारी सुविधाओं को और सारी convenience को देने के लिए SBI ने Hyperverge नाम के AI-powered या कहें AI product startup से tie-up किया है चलिए Now the next point यानि के next question हमारा क्या बनता है अभी हाली में Development Institute for Development and Research in Banking Technology DRBT इसने जो है वो नाड़ी को बिल्ड किया है ठीक है अब दिखते है नाड़ी क्या करता है नाड़ी देखे क्या करता है नाड़ी इट वूड प्रोवाइड रोड मैप नाड़ी जो है वो एक रोड मैप देता है किसलिए Future Digital Financial Services Future में कैसी Digital Financial Services होनी चाहिए और क्या क्या हमें सुइधाएं देनी चाहिए और क्या क्या development करना चाहिए ताकि भारत में जो Digital Services हो और वो बहिया हो सके Digital Financial Services और बहिया हो सके ये सारी चीजें नाड़ी करता है तो नाड़ी का फिल्ट फॉर्म क्या हुआ है देखें, आप्शन बताते हैं आपको National Digital Financial Institution Okay National Digital Facility Infrastructure National Development Financial Infrastructure टेखें National Digital Financial Infrastructure एक चीज़ और बता दूँ मैं जैसे जैसे मैं question put up करता जा रहा हूँ इमानदारी से अपने comment में आपने इसका क्या सही answer लगाया आपने इसका क्या सही जवाब सोचा वो इमानदारी से comment में बताते चलिएगा कि मैंने इसका ये answer सोचा था ठीक है उससे आपको ज़्यादा फाइदा होगा आप जब भी देखोगे तो आप उसे अपना correction करते रहोगे चलिए तो जितना आप इसमें engage करोगे अपने आपको उत्ता जादा आपको ये चीज याद होने वाली है एक बर देखा और हटा दिया तो फिर ये याद नहीं होगा ठीक है आप एंसर क्या है National Digital Financial Infrastructure नाडी का full form होता है National Digital Financial Infrastructure चलिए इसको कुछ details देख लेते हैं IDBRT In Building National Digital Financial Infrastructure इसलिए मैंने इसे read किया इसका भी full form पूछ सकता है IDRBT देदेगा और पुचाँ कि R stands for तो यह भी आपके लिए बहुत important है तो यह देखिए यह क्या कर रहा है यह next generation digital financial infrastructure को त्यार कर रहा है जिसे हम कह रहा है नाडी यानि कि नाडी क्या हुआ next generation digital financial infrastructure है यह आपको मैंने पहले बताया यह roadmap देता है future digital financial services को पहले आपको बता दिया यह चीज तो एक चीज और देखिए यह cloud SDN includes 5G edge with cloud SDN एक चीज और बता हूँ आपको मैं जो digital data है वो कैसे secure रहेगा और कैसे safe रहेगा यह बहुत दिन से चर्चा चल रही थी वो करते करते finally यह काम नाडी को सौपा गया है now IDRBT जो है वो RBI का एक हिस्सा है जो इस form को यानि की नाडी को बना करके इससे यह काम करवाएगा ठीक है देखिए यह back end को चेक करेगा नाडी तो back end के हमारा back end secure होना चाहिए उसके लिए नाडी पूरा काम करेगा ठीक है चलिए एक जादे जाते एक last question में आपको देखे जा रहा हूँ इसका मैं answer नहीं बताने वाला आपको और मुझे comment में इसका answer चलिए आप लोगों से I hope आप इसका answer ढूरेंगे या फिर आपको पहले से पता होगा अगर पहले से पता है तो ज़रूर जवाब दे वन ना ढूर के जवाब दें लेकिन जवाब ज़रूर दीजेगा यानि कि comment ज़रूर कीजेगा और मुझे comment करके इसका answer ज़रूर बताईएगा चलिए देख लेते हैं इंडिया ने इंडिया ज़रूर भारत का पहला agriculture export facilitation center कहां खोला गया है देखिए बहुत important question है आपके GBO के लिए scale 2 के लिए scale 3 के लिए ठीक है और PO के लिए तो definitely यह बहुत important question है ठीक है तो क्या है भारत का पहला agriculture export facilitation center कहां खोला गया है नासिक में खोला गया है पुने में खोला गया है गांधी नगर में खोला गया है या डेली में खोला गया है ठीक है options आपके सामने है options सही सही choose करके बताईएगा गलत भी बताया तो चलेगा attempt जरूर कीजेगा यहां आपके negative marking नहीं होने वाली है ठीक है चलिए इसी के साथ I hope आपको content अच्छा लग रहा होगा अच्छा लग रहा है तो please like कीजे share कीजे subscribe कीजे चैनल को और जादा से जादा share कीजे जादा से जादा subscribe कीजे subscribers देख विल्डियो देखतो रहे है subscribe कम कर रहे हैं तो ऐसा नहीं कीजिए जादा से जादा share कीजे और subscribe कीजे views आएंगे तो मुझे भी motivation मिलेगा पिछले MCQ पे थोड़ा सा views कम है तो that's why मुझे ऐसा लगता है कि आप लोग interested नहीं है अगर interested है तो views रखिए ताकि मुझे पता चले कि जादे जादे लोग देख रहे हैं I hope आपने content enjoy किया होगा चलिए मिलते हैं फिर next video में तब तक के लिए goodbye